लपड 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 वो सामने पेड़ के ऊपर वाव छोटी नीलम So Hello Friends, आज आपका स्वागत करते हैं Leopard Series, छोटी नीलम, राजजी टाइगर रिजव, मौहांड गेट, चीलावाली रेंज One of the best place for leopard दोस्तों So, बने रही हमारे साथ इस ब्लॉग में So Hello Friends, मेरा नाम है वीरुनेगी, मैं आपका स्वागत करता हूँ राजजी टाइगर रिजव, चीलावाली रेंज, मौहांड गेट में दोस्तों So ये जो गेट है दोस्तों, बड़ा ही famous रहा है Leopard के लिए इस साल जब ये पाक खुला था हमारा November 2023 में और 2024 जून को जब ये बंद हुआ इसमें बहुती शांदार सैटिंग हुई हमें Leopards की So आज की सीरीज की हमारा असली करेक्टर है चोटी नीलम चोटी नीलम, one of the best female leopard, best में इसले कह रहा हूँ कि जो भी यहां पर परेटक आया उसको ये female leopard जरूर दिखाया दोस्तों और साथी photographer ने इसको हर angle में अपने camera में cat किया है कभी पेड के उपर, कभी पानी पीते हुए, कभी kill करते हुए So ये जो leopard है इसने कई लोगों को बहुती शांदार pictures दिये और कई लोगों के लिए बहुत memorable trip बनाया Mohan drawing जो है दोस्तों leopard के लिए दो-तिन साल से बहुत ही ज़्यादा famous हुआ है यहां पर जो leopard sighting होती है बहुत शांदार होती है दोस्तों So आपको ले चलते है चोटी दिलम के पास दोस्तों यह देखिए सामने spotted deer है जो alarm calls कर रहे है आप सुन सकते हैं और बहुत ही धीरी धीर alarm call हो रही है leopard को यह कहीं न कहीं को smell कर रहे है या उसको समझ पा रहे है कि कहीं leopard है आसपास और यह सब के सब चीतल जो है धीरी धीरे रोर को cross करते हुए और यह आखे की तरफ बढ़ रहे है और यह जो इलाका है दोस्तों चोटी निलम का इलाका है यहाँ पर चोटी निलम यह देखे सब जाडियों के अंदर आप देख सकता है चोटी निलम नजर आ रही है जाडियों के अंदर धीरे धीरे चलती हुई और अब यह सडक पर आएगी दोस्तों यहां से ट्रैक को cross करेगी यह देखिए चोटी निलम को बहुत से लोग माया क नाम से भी जानते हैं देकिन जो इन छोटी निलम इसको लिए कहते हैं क्योंकि इसकी आखे जो हैं बहुती सुन्दर बहुती ब्यूटिफुल निली है दोस्तों यह देखिए परेटक जो है फोटो लेते रुए और यह लेपड जो है अंदर चला गया और यह अब सामने की यौनिंग कर रही है और बहुती बढ़िया यह देखिए उपर की तरफ देखती हुई क्योंकि उपर गिलहरी होगी आवाज आ रही है स्क्वैरल बोल रहा है और यह आगे की तरफ बढ़ती हुई देखिए दोस्तों ग्राश लेंड से यह आई आई आपका रिवर बे पेड़ पे बैठे हुए स्क्रैच करते हुए पेड़ पे तो जो चोटी नीलम है सांधार तरीकी से यह फोटोग्राफी वीडियोग्राफी करवाती है दोस्तों मतलब जैसे कि मैंने कही बार अबसर्ब किया है जब गाड़ियों की आवास सुनती है अचानक से सफारी ट्र दोस्तों तो वो आप इसको आपड़ कर सकते हैं और ये एस समय कुछ देखती हुई कुछ सोचती हुई कि आगे क्या किया जाए और यहां से आगे की और बढ़ती है जोस्तों एदेखिए बहुती कैमोफ्लाज कोर्ट होता है ना डपड का शांधार एकडम ये लिए जो दोस्तों जो चोटी नीवर है अदाएं बड़ी शांदार है इसका वाकिंग का स्टाइल इतना सुंदर है जब कभी बैक्टी है तो अपनी पूछ को इस तरीके से हिलाती है मानो बिलकुल मस्ती मैं है दोस्तों और यह देखिए यह आगे की और बढ़ती हुई देरे देर इस प्रेड़ पे भी नजर अखी हुई है और प्रेड में ऐसे चड़ती है बड़े फूर्ती के साथ मतब इसकी चो फूर्ती है उद देहने लाएगा दोस्तों और यह देरे देर आगे बढ़ती हुई कुछ तो स्टॉक कर रही है जो कोई चीतल यह सांभर आगे हो सकता है जिसको यह स्टॉक कर रही है और कई बार यह ऐसे अमेजिंग एक्शन शॉट्स देती है किसी प्रेड को जब यह हंट करती है यह स्टॉक करती है तो इसको देखने लाएग होता है दोस्तों उसी बहुत ही शांदार और यहां से यह देखिए वाटर हॉल के बहुत ही इसको देखने लाएग होता है और आप कमेंट पे जरूर मुझे कमेंट कीजिएगा जो कभी चीला वाली गए है मोहांड रेंज में उन्हें जरूर यह फीमेल देखियोगी आपको इसका नाम माया बताया गया होगा और यह जो है दोस्तों छोटी नीलम के नाम से भी करें लिटेड़ का मैंने बड़ा उब्जर्वेशन किया दूस्तों एक एरिया पे रहते हैं और यह देखिए फोड़ा आगे की चल दी और यहां पर से यह देखिए यह आप यह यह फ्यापने आप ने जरूर देखा होगा जदूस्तों कमें जरूर लिखिए गा यह वीड इस प्रकार से यह आगे बढ़ता है और बंदर की बच्चे के साथ यह कुछ खेलता हुआ नजर आता है दोस्तों यह उसको खाता उसके मां को पहले मार चुका है उसके बाद यह उसको साथ खेल रहा है तो मतलब आपको इसके अंदर ममता वाला नहीं जो एंगल है मतलब जो बछ्चे बंदर का ही यह उसका प्रेय है उसके हाथ भी ऑफ खेलती रही काफी दीर तक इसको उसके उसको इसको बार में चंगल के और जीरे घशीट की ले गई उसके बाद तो भगवान ही जाने क्या हुआ आगे जरूर उसकी मां को तो मार दिया उसके बाद वह प्च्च और अपने जो आव भाव जो उसके देखने लायग होते हैं वो बहुती गजब होते हैं दो शांदार चोटी निलम की मुचे बड़ी प्यारी है चोटा मुँ है और बहुती सुन्दर यह देखिए अगली वीडियो में आप देख सकते हैं यह वाली वाली यह देखिए किस तर एक सफारी में जो आपको तीन से चार घृंटा जंगल के उन्दर सामें मिलता है आप 1-10 घृंटा तो आप इसक देख पाते हैं इसको देख पाते हैं इसका behavior दिख पाते हैं आप इसको enjoy कर पाते हैं येन किस परकार से जो ये शाय leopards होते हैं उनको आप अबस्वर्व कर सकते हैं ढोस्तों तो आपका गर प्रोग्राम बन रहा है फोतोग्राफी का तो आप हमसे contact कर सकते हैं मेरा नाम विरू ने गया दोस्तों मैं आपको राज नीलम तो कमाल है दोस्तों अभी जो लाइट देखिए अभी हापर गोर्डन लाइट नहीं है अब यह देखिए यह देखिए गोर्डन लाइट यह जो गोर्डन लाइट की फोटोग्राफी होती है न यह तो दोस्तों जो फोटोग्राफर्स होते हैं उन से अच्छा कोई जा गजम, तो मैंने आपको बताया, कि ये चोटी नीलम, जिसको आपने प्रेड पे देखा, स्टॉक करते हुए देखा, किस परकार से अपने प्रेड को पकड़ रही है, तो ये हमारी स्रीज की पहरा पार्ट था, जिसको मैंने गहा चोटी नीलम, चोटी नीलम, पार्ट वन, र वाइड लाइफ इज वीरू नेगी को सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद